Hello friends, welcome to the desk. आज की हमारी story का नाम है the old blind vulture. Old यानी बूढ़ा होता है, ब्लाइंड यानी अंधा होता है, वल्चर यानी गिद्ध। आज की हमारी story एक बूढ़े अंधे गिद्ध के बारे में है। तो चलिए हम story शुरू करते हैं। There lived an old and blind vulture. एक बूढ़ा और अंधा गिद्ध रहता था। यहाँ पर इंट्रोडक्टरी देर का इस्तेमाल किया गया है। In the hollow of a banyan tree. Hollow यानी खोल होता है, बनियान ट्री यानी बरगद के पेड़ के खोल में एक बूढ़ा अंधा गिद्ध रहता था। अ नंबर ऑफ बर्ड्स, कई पक्षी, had also made their nest. Nest यानी घोंसला होता है। Among the branches of that tree, branches यानी पेड़ की डालियाँ। कई पक्षियों ने कई पक्षियों ने उनके घोंसले बनाए थे, अपने घोंसले बनाए थे among the branches of that tree, उस पेड़ के डालियों पे। As the vulture was blind, जैसे कि गिद्ध अंधा था, he could not hunt food for himself. Hunt food यानी खाने का शिकार करना। वह he could not hunt food for himself, वह खुद से खाने का शिकार नहीं कर सकता था। सो, इसीलिए the other birds brought food for him every day. Brought यानी लाना होता है, ये ब्राइट का सेकेंड फॉर्म है ब्राउट। सो, इसीलिए the other birds brought food for him every day, इसीलिए दूसरे पक्षी उसके लिए खाना लाते थे प्रत्येक दिन। They did so out of sympathy and pity. Sympathy का मतलब होता है सहानुभूति, पिटी का मतलब होता है दया। They did so out of sympathy and pity, उन्होंने ऐसा दया और सहानुभूति से किया। The old vulture repaid the kindness of the birds by looking after their baby birds in their absence. Repaid यानी भुगतान करना होता है, काइंडनेस यानी दया, लुकिंग आफ्टर मतलब देखभाल करना होता है और एब्सेंस मतलब अनुपस्थिति। द ओल्ड वल्चर, बूढ़ा गिद्ध, repaid the kindness of the birds, पक्षियों की दया का भुगतान करता है by looking after their baby birds, उनके छोटे बच्चों की देखभाल करके। इन their absence, उनके अनुपस्थिति में उनके छोटे बच्चों के देखभाल करके वो उनकी दया का भुगतान करता है।
One day a wild cat happened to come to that tree. One day एक दिन, अ वाइल्ड कैट एक जंगली बिल्ली, happened to come to that tree उसके पेड़, उस पेड़ के पास आई। The baby birds got afraid. यहाँ पर अफ्रेड का मतलब होता है डरना। The baby birds got afraid, पक्षी को, पक्षियों की जो छोटे बच्चे थे वे डर गए। And raised the hue and cried, और उन्होंने शोर मचाया। Raised hue and cry का मतलब होता है शोर मचाना। The vulture at once followed, गिद्ध ने तुरंत पीछा किया। That there was some danger for the birdies. Danger यानी खतरा, कि बर्डीज के लिए, छोटे बच्चों के लिए कुछ खतरा है। सो, इसीलिए ही शाउटेड, वह चिल्लाया, हु इज देयर, कौन है वहाँ? It is me a cat mister vulture, replied the cat. Replied, replied यानी जवाब देना। बिल्ली ने जवाब दिया, it is me a cat, मैं हूँ बिल्ली, श्रीमान गिद्ध। You better be off, you better be off at once, अच्छा होगा कि तुम तुरंत उतर जाओ। अदरवाइज, वरना, वरना या फिर नहीं तो, I will be forced to do away with you, मैं तुम्हारे साथ, I will be forced to do away with you, मैं तुम्हें भगाने के लिए मजबूर हो जाऊंगा, गिद्ध ने कहा। थ्रेटन्ड द वल्चर, गिद्ध ने यहाँ पर थ्रेटन्ड का मतलब होता है धमकाना। You better be off at once, अच्छा होगा कि तुम तुरंत उतर जाओ। Otherwise I will be forced to do away with you, मैं तुम्हें भगाने के लिए मजबूर हो जाऊंगा। थ्रेटन्ड द वल्चर, गिद्ध ने धमकाया बिल्ली को। The cat got scared at first. Scared यानी डरना होता है। बिल्ली, बिल्ली सबसे पहले डर गई। But then she spoke politely. Politely यानी विनम्रता। लेकिन तब वह विनम्रता से बोली, मिस्टर वल्चर, श्रीमान गिद्ध, I am on a pilgrimage journey. Pilgrimage journey यानी तीर्थ यात्रा, मैं तीर्थ यात्रा पर हूँ। I have visited so many holy places. Visit यानी यात्रा करना, हॉली प्लेसेस यानी पवित्र स्थान। I have visited so many holy places, मैंने बहुत सारे पवित्र स्थानों पर यात्रा की है, पवित्र स्थानों की यात्रा की है। Please allow me to touch your feet.
कृपया मुझे आपके पैर छूने की अनुमति दें। यहाँ पर अलाउ का मतलब होता है अनुमति देना। You are no less than a hermit indeed. Hermit यानी साधु होता है, इंडीड यानी वास्तव में। You are no less than a hermit indeed. आप साधु से कम नहीं हैं। आप वास्तव में साधु से कम नहीं हैं। बिल्ली ने गिद्ध से कहा। The vulture was taken in by the sweet words of the cat. यहाँ पर गिद्ध जो है वह बिल्ली की मीठी चुपड़ी बातों में आ जाता है। स्वीट वर्ड्स यानी उसकी भोली भाली बातों में आ जाता है, आ गया उसकी। The vulture was taken in by the sweet words of the cat. गिद्ध बिल्ली की मीठी बातों में आ गया। But the one but he warned the cat not to harm any birdie. लेकिन ही वॉर्न्ड, उसने चेतावनी दी। वॉर्न यानी चेतावनी देना। The cat not to harm any birdie. गिद्ध ने बिल्ली को चेतावनी दी not to harm any birdie, किसी भी बच्चे को नुकसान न पहुंचाने की चेतावनी दी। हार्म यानी नुकसान पहुंचाना होता है यहाँ पर। The cat assured the vulture of not being cruel. Assured यानी आश्वासन देना, यहाँ पर क्रूएल यानी क्रूर होता है। बिल्ली ने आश्वासन दिया गिद्ध को not of not being cruel, क्रूर नहीं होने का आश्वासन दिया। But she caught one birdie. लेकिन caught, she caught one birdie. Caught यानी पकड़ना होता है, ये कैच का सेकंड फॉर्म है caught. But she caught one birdie, लेकिन उसने एक पक्षी को, एक पक्षी के छोटे बच्चे को पकड़ लिया। किल्ड इट, उसको मार दिया। एंड एट इट अप, और उसको खा गया। Near the vulture's hollow, near the vulture's hollow यानी गिद्ध के खोल के पास में ही उसने एक पक्षी के बच्चे को मारा, उसको मार दिया और गिद्ध के खोल के पास में ही खा गया। It went on for many days. Many days यानी बहुत दिनों तक, या बहुत दिनों तक चला। The birds felt worried.
पक्षियों को चिंता हुई। यहाँ पर वरीड का मतलब होता है चिंता करना। पक्षियों को चिंता हुई and came to the vulture's hollow. Came का मतलब होता है आना। ये कम का सेकेंड फॉर्म है came. Came to the vulture's hollow और गिद्ध के खोल के पास आए। Seeing the bones and the feathers of their children, bones यानी हड्डियाँ होता है, फीदर्स यानी पंख होता है। Seeing the bones and feathers of their children, उनके बच्चों के बोन्स यानी हड्डियाँ और पंख को देख के दे थॉट, उन्होंने सोचा। यहाँ पर थॉट का मतलब होता है सोचना, ये थिंक का सेकेंड फॉर्म है thought. That the vulture had killed their birdies. Killed यानी जान से मार देना। उन्होंने सोचा कि गिद्ध ने उनके बच्चों को मार दिया। सो, इसीलिए they fell upon the blind bird. Fell upon यानी टूट पड़ना, वे अंधे पक्षी पर टूट पड़े। And made short work of him, और उसका काम छोटा कर दिए। सो, इस स्टोरी का स्टोरी का अर्थ है, स्टोरी का मीनिंग है बी वेयर ऑफ फ्लैटरर्स, मतलब चापलूसों से दूर रहो।